दोस्तों आज हम लोग बात करने वाले हैं WhatsApp की एक ऐसी ट्रक की जो कि आपके लिए काफी जादा अच्छी होने वाली है जी हाँ दोस्तों ये इसलिए अच्छी होने वाली है क्योंकि कई पर ऐसा होता है कि आप कुछ लोगों के मेसेजिस को रीड नहीं करना चाहते हैं बट को ऐसा लगना चाहिए तो ऐसा करने के लिए आप क्या करेंगे हम आज आपको इस ट्रिक में बताएंगे पहले मैं आपको बता रहता हूं कि मैं क्या और किस टाइप का काम करने वाला हूं तो आप एक बार देखिए सपोस कीज़े मैंने कोई मैसेज यहां पर भीजा हाई आप देख सकते हैं यहां पे हो गया है डिलिवर यहां पर डबल टिक्स आ चुके है और यहां पर मेरे पास मेसेज की नौटिफिकेशन आ चुकी है तो अब मैं क्या करूंगा आप अगर देखेंगे यहां पर तो अब अगर मुझे इसको read करना है तो मुझे यहां whatsapp open करना पड़ेगा और मुझे इसको click करना पड़ेगा जैसी मैं इसको click करूंगा तो मुझे यहां पर blue tick के mark आ जाएगा अब इसको हटाने का वैसे तो whatsapp भी एक तरीका देता है जो की बड़ा simple सा है और मगर मुझे ऐसा लगता है कि वो अगर आप तरीका अपनाएंगे तो आप भी दूसरे बंदों के blue ticks को नहीं देख पाएंगे आपको accounts में जाके privacy में जाके आपको read recipes को off करना है और अब आप किसी को भी यह not दिखाएंगे कि आपके आपने वो message पड़ा या नहीं पड़ा और नहीं अब आप देख पाएंगे कि आपके message को दुनिया ने पढ़ा या नहीं पढ़ा तो अब आपको क्या करना है मतलब ये तो बिल्कुल बेकार solution है क्योंकि इससे आपके पास भी कोई भी blutex वाले mark नहीं आएंगे तो इसको वापस on कर देते हैं और आपको बताते हैं कि आज किस ट्रिक के बारे में हम लोग बात करने वाले हैं तो दोस्तों इस ट्रिक को यूज करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा आपको सबसे पहले जाना पड़ेगा प्ले स्टोर में प्ले स्टोर में मैं आपको एक आप का नाम बताता हूँ लोड हो रही है सिर्फ जरासी 8 MB की एप है रेटिंग और सब कुछ सही है इसका जब तक इंस्टॉल हो रही है तो दोस्तों आप एक लाइक कर दीजे मेरी वीडियो को उससे मुझे मोटिवेशन मिलेगी और साथ ही साथ और भी ऐसा अच्छा कंटेंट बनाने की इच्छा जागरुक होगी तो आप देख सकते हैं यह होगी है हमारी अंसीन अप और आप देख सकते हैं आप लिखाए आपको यह च्छोटासर डेमो भी दे रहे है कि कैसे कोई भी मेसिज आता है आपके पास तो यहां पर आपको दिखा देगा तो इसको नेक्स्ट करते हैं हम लोग आप देख सकते हैं यहां पर बहुत सारी एपस बनी होई आ रही है जैसे कि मेंसेंजर वाइबर टेली ग्रा की बात कर रहे हैं तो हम लोग WhatsApp पे टिक करके आगे बढ़ेंगे नाओ अब हमें क्या करना है हम यहां पर authorization देनी पड़ेगी इसको इसको authorization देने के लिए आपको यहां पर notification access में okay पर क्लिक करना है कि मैं वाप इस बैक पर क्लिक करूंगा तो आप आप देख सकते हैं यह open हो चुकी है मेरी यहां पर लिखा हो रहा है यहां पर लिखा हो रहा है WhatsApp messages suppose कि जब आपने अगर यहां पर तीन चार एप्स को open करका होता तो यहां पर all messages में सारे अलग अलग आप से सारे message यहां पर दिख रहे होते और WhatsApp में आपको सिर्फ WhatsApp वाले दिख रहे होते तो चलिए अब एक बड़ देखते हैं यह work कर रहा है नहीं कर रहा है और किस किस चीज के लिए work करता है और क्या इसके disadvantages हैं तो दोस्तों मैं क्या करूंगा मैं दूसरे फोन से एक वापिस दुबार से message भेज़ूंगा और देखी यहां मैंने message भेज दिया है यहां पर यह deliver हो जाएगा और यहां पर आप देख सकते हैं यहां पर मेरे पास ऊपर WhatsApp की notification आई है अगर मैं आपको नीचे करके दिखाऊं तो आप देख सकते हैं यहां पर hello message आ रहा है हाला कि यह एक लाइन का message था तो मुझे read हो गया अगर मुझे कोई बड़ा message में भेज़ेता है यहां पर तो मैं पूरा message रीड नहीं कर पाता जैसे आप उपर वाले cases में देख सकते हैं बट आप यहां पर देखेंगे तो यहां पर मेरे पास unseen app के अंदर यह message आ चुका है अब मैं आपको एक बार कोई बड़ा message भेज के भी दिखाता हूं औ तो हमने भेजा यहां पर एक बड़ा message और आप देखिए यहां पर आपको पूरा का पूरा message आ गया है जब कि अगर मैं आपको उपर notification में दिखाऊं तो उपर notification में यह चीज नहीं आई हुगी देखिए आप यह देखिए आप पूरा message नहीं पड़ पा रहे हैं तो यह इस मैं बात करूँ messages में कोई picture भेजता हूँ अगर मैं देखिए आप मैं message में picture भेज रहा हूँ तो यहां पर फोटो नहीं आ रही है यही इसका सबसे बड़ा नुकसान है कि यहां पर आपको फोटो नहीं दिखाएगा चाहे आपने download on करक्खा हो या नहीं करक्खा हो इसके लिए आपको गैलरी में जाना पड़ेगा और वहां दोस्तों यही था इस वीडियो में उमीद करता हूं आपको वीडियो पसंद आई होगी और आप अब कोई भी message पढ़ पाएंगे बिना WhatsApp को खोले तो अगर दोस्तों आपको वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज इसे लाइक और शेयर जरू करना और साथ ही साथ हमाई चैनल को सस्क्राइब करना